तो ये सीरीज़ चल रही है Himachal Pradesh police constable 2021-22 के लिए और आज हम इंग्लिश के लिए डिस्कशन करेंगे। और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन है सिनोनिम्स में से। तो वोकेबलरी आपकी जितनी स्ट्रॉन्ग होगी, दो या तीन मार्क्स आपके पक्के हो जाएंगे बिल्कुल, ठीक है। डायरेक्टली सिनोनिम्स एंटोनिम्स ही पूछ लिए जाते हैं इंग्लिश वोकेबलरी के, या फिर जो कॉम्प्रिहेंशन आएगा, क्लोज टेस्ट आएगा या फिर कुछ भी आएगा, उसमें वोकेबलरी डायरेक्टली इनडायरेक्टली पूछी जाती है। तो इस टॉपिक को अच्छे से देखना, ज़रा भी नज़रअंदाज मत करना। सोलह क्वेश्चंस में से अगर तीन क्वेश्चंस भी यहाँ से आते हैं तो ये एक बहुत बड़ा नंबर है। तो पहला है हॉरेंडस। हॉरेंडस बेसिकली हम किसी ख़राब चीज़ को दर्शाने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन ये ख़राब आप अगर सोचो कि नॉर्मली ख़राब है तो ऐसा नहीं है। अगर हम बहुत ख़राब की बात करें तो ये हॉरेंडस हम वर्ड यूज़ करते हैं। ऐसे तो हम जो बैड है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो हॉरेंडस अगर यूज़ हो गया मतलब ग्रेटली अनप्लीजेंट, बहुत बुरा। और वेरी ह्यूज होता है एनॉर्मस, जाइगेंटिक, यानी कि वेरी बिग, तो ये वो वाला आ गया। माइल्डली सिंसियर, सिंसियर होता है ईमानदार, ठीक है। तो माइल्डली सिंसियर आ गया, थोड़ा थोड़ा, हल्का हल्का सिंसियर, कोई हल्का हल्का ईमानदार। और मोस्ट प्लीजेंट मतलब बहुत अच्छा। तो ये एग्जैक्टली एंटोनिम है किसका, हॉरेंडस का। लेकिन हम यहाँ पे सिनोनिम्स डिस्कस कर रहे हैं, ग्रेटली अनप्लीजेंट जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है ऑथेंटिक। ऑथेंटिक है अगर कोई चीज़ तो उसके ऊपर हम विश्वास कर सकते हैं, ठीक है। तो सारे ऑप्शंस ध्यान से देखो। अगर हम यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी देखते हैं तो ये सही सिनोनिम निकल के सामने आ जाता है। जेन्युइन जो होता है ये भी एक सामान्य होता है जिसके ऊपर हम विश्वास कर सकें, तो ये सिनोनिम है। लेकिन ये जो एडमायरेबल है, एडजस्टेबल है, इनके भी मीनिंग्स आपको पता होना चाहिए, क्योंकि हमारा हमारी कोशिश रहती है कि एक ही आ, किसी क्वेश्चन में पांच लगभग वर्ड्स हम सीख पाएँ, वोकेबलरी तभी इंप्रूव होगी। तो एडमायरेबल का मतलब होता है हिंदी में प्रशंसनीय, सराहनीय। एप्रिशिएबल हम इसका सिनोनिम देख सकते हैं। उसके बाद एडजस्टेबल, फ्लेक्सिबल आप बोल सकते हो, ठीक है, सिनोनिम इसका एडजस्टेबल, जो एडजस्ट हो जाए, जो भी कंडीशंस हैं, सिचुएशंस हैं, उनके अकॉर्डिंग जो एडजस्ट हो जाए वो एडजस्टेबल। तो सही आंसर जो होगा जेन्युइन ही होगा, ऑथेंटिक। ये इजी है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। रेक्टिफाई होता क्या है, सपोज करो दोस्तों मैं कोई वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और फिर उसके बाद उसको देख रहा हूँ कि मैंने क्या वीडियो सही बनाई या नहीं।
तो जब मैं इसको चेक करूँगा और वहाँ पे देखूँगा कि कोई मैंने वोकेबलरी गलत डिस्कस कर दी है, तो अब मैं सोचूँगा कि इसको करेक्ट करूँ, तो उसी को रेक्टिफिकेशन बोलेंगे, यानी कि करेक्ट करना आ, उस चीज़ को क्या बोलेंगे, रेक्टिफाई। अब यहाँ पे ऑप्शन है बी जो है अल्टर, इसका भी आ, मतलब आपको पता होना चाहिए। अगर मैं सोचूं कि मैंने ठीक बनाया है, वीडियो जो है ठीक बनाया है, लेकिन दोस्तों उसमें कुछ चीज़ें मिसिंग हैं, तो मैं क्या करूँगा, अल्टर करूँगा, उसको थोड़ा सा बदलूंगा वीडियो को। अब उसको डिलीट करना है तो इरेज कर दूंगा, और इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखूँ मैं वीडियोस बनाने की, तो कंटिन्यू इस रेफरेंस में आएगा। तो सही आंसर जो होगा रेक्टिफाई का जो सिनोनिम है वो करेक्ट होगा, सुधारना। उसके बाद है मिरेकुलस। मिरेकल क्या होता है? मिरेकल होता है चमत्कार, लेकिन ये क्या है, संज्ञा, या फिर सीधा मैं बात करूं इंग्लिश में तो ये है नाउन, ये जो मिरेकल है। लेकिन जब इसको हम एडजेक्टिव बनाएंगे तो हम बना देंगे मिरेकुलस, तो चमत्कारी। तो अमेजिंग जो है ये भी चमत्कारी ही होता है, ठीक है। जब हम किसी चीज़ को देख के ऐसा सोचते हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता, फिर भी हो गया हो, तो वो अमेजिंग होता है या फिर मिरेकुलस होता है, वंडरफुल। मिस्टीरियस, जिसमें दोस्तों थोड़ा सा रहस्य छुपा हो, ठीक है, तो उसको हम मिस्टीरियस बोल देंगे। मिस्ट्री जो है ये संज्ञा है, नाउन है, लेकिन इसका एडजेक्टिव बनाया गया है मिस्टीरियस। अब सडन जो है, सडन मतलब अचानक। बिल्कुल आपने सोचा था, जैसे कि आप सोचोगे कि आपका एग्ज़ाम जो है एक्सपेक्टेड है कि जुलाई मंथ में हो, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, आप ऐसा मत सोचना कि आपका एग्ज़ाम जो है जुलाई को होगा। अगर मैं नॉर्मली बात करूँ कि आपका एग्ज़ाम सपोज करो जुलाई को है और एग्ज़ाम डेट आ गई फेब्रुआरी, तो सडनली होगा। सडन, सडन जो है ये आप इसको एडजेक्टिव बोलोगे, सडनली जो है उसको आप एडवर्ब बोलोगे। उसके बाद अनएक्सपेक्टेड, आपने सोचा था कि पुलिस के एग्ज़ाम में आपका स्कोर होगा सिक्सटी, लेकिन आपने मेहनत की दिन रात, ठीक है, और एग्ज़ाम देने चले गए और वहाँ पे आपने स्कोर कर लिया सेवेंटी, तो आप एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे थे कि हमारे इतने मार्क्स आएंगे। तो वो ये चीज़ है, अच्छे से देखो। मिरेकुलस मतलब यहाँ पे अमेजिंग, चमत्कारी, या फिर जिसके ऊपर विश्वास ना हो।
उसके बाद वारंटी। दोस्तों वारंटी क्या होता है? कोई भी अप्लायंस है, कोई भी मशीनरी है, तो जब कंपनी बोलती है कि अगर ख़राब होगी, ये कोई कोई भी मशीन जो है इसमें कोई ख़राबी होगी तो हम उसको ठीक करके देंगे, लेकिन वो वारंटी देते हैं। इसका मतलब ये नहीं होता कि वो ये बोलेंगे कि हम ठीक करके देंगे। वारंटी का मतलब आप ये समझो कि कंपनी बोलती है कि इसमें कोई ख़राबी नहीं है, आप हम पर विश्वास करो, तो गारंटी देते हैं वो। तो वारंटी और गारंटी एक ही चीज़ें हैं। कुछ लोग बोलते हैं कि गारंटी का मतलब होता है वो चीज़ बदल के ही दे देंगे, और वारंटी का मतलब है कि आ, उसमें जो भी खराबी होगी उसको ठीक करके देंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। वारंटी और गारंटी का मतलब होता है हम विश्वास दिलाते हैं आपको कि ये चीज़ सही है, खरीद लो। उसके बाद थ्रेट, थ्रेट मतलब खतरा, डेंजर। ऑर्डर फॉर अरेस्ट मतलब गिरफ्तारी जो है उसके आदेश। इशू, इशू जो है इसके कई मीनिंग्स हैं, लेकिन नॉर्मली हम जो देखते हैं इशू होता है मुद्दा। जैसे वोटिंग के टाइम में कोई भी नेता किसी मुद्दे को लेके आ जाता है तो वो इशू है। अब उसके बाद है नेब। नेब अगर कोई व्यक्ति है तो वो व्यक्ति होगा धूर्त, ठीक है, जो आपको उल्लू बनाने की कोशिश करेगा। तो नेब और स्कॉन्ड्रल क्या है? यह है सिनोनिम्स। तो ये भी धूर्त होता है। स्कॉन्ड्रल कह लो, नेब कह लो। एम्परर मतलब शासक। एन्चांटर, एन्चांटर क्या करता है? आपको मोहित कर देता है, यानी कि जादूगर होता है। उसके बाद सोल्जर, सिपाही। तो यहाँ पे बस याद रखना, नेब जो है उसका सिनोनिम होगा स्कॉन्ड्रल। उसके बाद है प्रोडिगल। प्रोडिगल इंसान कौन है? जैसे सपोज करो कि उसने कोई वेबसाइट खोली शॉपिंग वाली और उसको ज़रूरत है आ, किसी एक पेयर की शूज़ की, लेकिन वो क्या करेगा, जैसे ही उस वेबसाइट को खोलेगा वो चप्पलें भी मंगवा लेगा, जूते भी मंगवा लेगा, शॉक्स भी मंगवा लेगा और भी पता नहीं क्या क्या मंगवा लेगा। खर्चा करना था सौ रुपये का और खर्चा कर दिया थाउजेंड रुपये का। तो इसको बोलते हैं वेस्टफुल, ज़्यादा वेस्ट करता हो पैसा। अब ह्यूज जो है हमने ऊपर भी देखा था, ह्यूज जो होता है ये बहुत बड़ा होता है। एनॉर्मस और ह्यूज दोनों क्या हैं आपस में, सिनोनिम्स हैं। और यहाँ पे प्रोडिजियस जो है, आप ऐसा मत सोचना प्रोडिगल और प्रोडिजियस सेम है। प्रोडिजियस है कोई चीज़ एबनॉर्मल है, अननेचुरल है, ठीक है, जिसका साइज़ बहुत बड़ा हो। आप ह्यूज, प्रोडिजियस और एनॉर्मस इन तीनों को सिनोनिम्स समझ सकते हैं, लेकिन अलग अलग रेफरेंसेस हैं इसके। ये जो प्रोडिजियस है, तो बस आपको ये अच्छे से देखना है कि प्रोडिगल जो है इसका सिनोनिम है वेस्टफुल।
उसके बाद है इम्पोस्ट। इम्पोस्ट जो है दोस्तों इसके बेसिकली दो मीनिंग निकल के सामने आते हैं। जब हम बात करते हैं नॉर्मली जो ज़्यादा यूज़ होता है वो होता है एक टाइप का टैक्स, हिंदी में कर बोलते हैं इसको। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है सही सिनोनिम हो जाएगा। लेकिन इम्पोस्ट जो है अगर कोई पाखंडी है, जैसे आज के टाइम में बाबा लोग जो होते हैं उनके ऊपर विश्वास नहीं किया जा सकता, काफ़ी पाखंडी होते हैं, तो इम्पोस्ट उन्हें भी बोल सकते हैं। फर्टिलाइज़र क्या होता है? खाद होती है जो खेतों वगैरह में फसल में डाली जाती है। डिस्पैच होता है भेजना, जैसे कुछ भी आप यहाँ से वहाँ भेजोगे, डिस्पैच करोगे। पोस्टेज होते ही है डाक, पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड चीज़ें। तो यहाँ पे आपको एक ही वर्ड में पाँच पाँच सीखने को मिल रहे हैं। बस ऐसे पढ़ते रहना, अगर एक महीना भी लगा लोगे ऐसे तो काफ़ी इंप्रूवमेंट होगी आपके वोकेबलरी में। उसके बाद है कोर्स। तो अगर हम होमोफोन, होमोनिम वगैरह देखें तो कोर्स एक इस तरह से होता है और एक ये वाला है। तो इस कोर्स का तो आपको पता है क्या मीनिंग होता है, कोई भी पर्टिकुलर टाइम के लिए कुछ भी करना, कोर्स। अब ये जो कोर्स है ये होता है दोस्तों जो जगह उबड़ खाबड़ हो, कोई भी चीज़ जो मतलब एक रफ सी हो, तो सी ऑप्शन इसका सही होगा। कोर्स मतलब रफ। अब ग्रेन का आपको पता है, एकेडमिक का भी पता है, ट्रेनिंग का भी पता है, तो बताने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है फोरगो। फोरगो क्या होता है? फोरगो होता है त्यागना, जैसे कि एब्डिकेट होता है, रिनाउंस होता है। तो रिनाउंस जो है इसका सही सिनोनिम होगा। डिसोन मतलब अस्वीकार करना, किस चीज़ को अस्वीकार कर दिया, डिफाई कर दिया, डिनाई कर दिया। उसके बाद लीव, लीव मतलब छोड़ना और एक्यूमुलेट मतलब इकट्ठा करना। तो यहाँ पे फोरगो का रिनाउंस सही सिनोनिम होगा। उसके बाद है रेसिपिएंट्स। रेसिपिएंट होता है रसीद, लेकिन दोस्तों जो रेसिपिएंट्स हैं ये होते हैं जो कुछ भी प्राप्त करते हैं, रिसीवर्स होते हैं ये। तो सी ऑप्शन सही होगा सिनोनिम। क्रिएटर्स जो किसी चीज़ की रचना करते हैं, डोनर्स जो कुछ देते हैं, जैसे हिंदी में दाता बोलते हैं। उसके बाद इंस्टिगेटर्स क्या होते हैं? जो इंक्रीज करते हैं इंटेंसिटी को। आप जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पर देखूं, यज्ञ होता है, वेदी जो होती है उसमें अगर घी कोई डाल रहा है, ठीक है, तो घी क्या है? इंस्टिगेटर, जो और आगे आग को भड़काएगा।
उसके बाद है फ्रंटियर। अच्छा, फ्रंट जो है ये क्या है, सबसे पहले ये समझो, जो स्टार्टिंग होती है, ठीक है, फ्रंट वो है। तो कोई भी बाउंड्री है तो यहाँ से भी स्टार्टिंग हो जाती है, यहाँ से भी स्टार्टिंग हो जाती है। किसी भी देश की सीमा की बात करूँ, कोई भी सीमा है तो बाउंड्री जो है तो फ्रंटियर उसको हम बोल देते हैं। जैसे फ्रंटियर गांधी आपने सुना होगा, तो अब्दुल गफ्फार खान जो हैं उन्हें फ्रंटियर गांधी इसलिए बोला जाता है क्योंकि सीमा के आसपास वो काम करते थे जो भी है, क्योंकि उस टाइम अफ़गानिस्तान जो है वो अलग कर दिया गया था, तो उस एरिया में वो काफ़ी एक्टिव रहते थे। अब यहाँ पे एज जो है, एज होता है किनारा। लैंडमार्क क्या होता है, ये एक चिन्ह होता है। और यहाँ पे ध्यान देना, ह जो है आधा होता है और नौ ऐसे इसके पैर में होता है, तो शुद्ध बर्तनी में कई बार ये चिन्ह आ जाता है। ह आधा है, नौ पूरा है, लेकिन लगता ऐसा ही कि एन जो है, नौ जो है आधा है और ह पूरा है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो कोई भी चिन्ह वगैरह है बाउंड्री के आसपास तो उसको लैंडमार्क, लैंडमार्क हम बोलेंगे। बाउंड्री जो है फ्रंटियर का हमने सिनोनिम देख लिया है, सीमा इसको हम बोल देंगे। उसके बाद कॉर्नर, कॉर्नर होता है कोना, तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाद है राउट। राउट या रूट, इसका मतलब है बुरी तरह से हारना, डिफीट। जैसे आ, पाकिस्तान और इंडिया आर्मी की बात करें, जब भी टकराते हैं तो पाकिस्तान की क्या होती है, राउट होती है, तो डिफीट समझ लो। और डेथ मतलब मृत्यु, और लॉस मतलब नुकसान या घाटा, और क्रैश मतलब दुर्घटना, जैसे plane crash and so on. तो ये अच्छे से देखो। उसके बाद है इररिप्रोचेबल। तो दोस्तों अगर किसी भी चीज़ में कोई फॉल्ट ना हो, कोई भी कमी ना हो, तो उसको हम बोल देते हैं इररिप्रोचेबल। तो फॉल्टलेस जो है इसका सही सिनोनिम हो जाएगा, सी ऑप्शन सही है। रिमार्केबल, जिसके बारे में हम टिप्पणी कर सकते हैं, मतलब जो लिखने योग्य कोई चीज़ है, उल्लेखनीय, तो ये इसका अर्थ है। एक्स्ट्राऑर्डिनरी असाधारण होता है। और इमेंस, जो अत्यधिक हो कोई भी चीज़, ठीक है, डेंसिटी में काफ़ी हो, तो इमेंस उसको हम बोल देते हैं। और सही आंसर तो इसका इररिप्रोचेबल का फॉल्टलेस ही था। फेलिसिटी, फेलिसिटी खुशी होती है, ठीक है, हैप्पीनेस होती है, तो फेलिसिटी ब्लिस, इन्ना ब्लिस, अगर आप बहुत खुश हो तो आप बोलते हैं हम We are in a bliss, तो ब्लिस और हैप्पीनेस और फेलिसिटी सिनोनिम्स हैं। एंड प्रोस्पेरिटी समृद्धता, जिसमें काफ़ी अधिकता हो किसी भी चीज़ की, चाहे मनी हो एंड सो ऑन। ओनेस्टी मतलब ईमानदारी, सोरो मतलब दुख, तो फेलिसिटी जो है इसका एंटोनिम क्या है, सोरो। तो अगर हम पंद्रह भी डिस्कस कर रहे हैं तो हम लगभग सत्तर अस्सी वर्ड्स डिस्कस कर रहे हैं लगभग पंद्रह मिनटों में ही। इससे फास्ट कोई वे नहीं हो सकता वोकैबुलरी स्ट्रॉन्ग करने का। आप जुड़े रहो हमारे साथ। अगर कोर्सेज वगैरह एक्सेस करना चाहते हैं हिमाचल के किसी भी एग्ज़ाम के लिए तो व्हाट्सएप जरूर करो nine eight one six four zero one seven six seven. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय हिमाचल।